बैटरी में पानी कैसे बरें हाई दोस्तों आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल एंगरी साइंस और आज हम देखेंगे कि बैटरी में पानी कैसे बरते हैं हम सब को पता होना जाएगे कि बैटरी का पानी किस जगा बरते हैं आप सब देख रहे हो कि हमें बैटरी के 6 सेल दिख रहे हैं जे सेल नंबर 1 है जे 2 है जे 3 है जे 4 है जे 5 है और जे 6 है जे 6 सेल हैं जो बैटरी के जिसमें पानी बरा जाता है हमारे पानी बरने से पहले हमारे हाथ में कोई भी मेटेलिक चीज नहीं होने चाहिए अगर है तो उसे उतार दे दूसरी बात हमें कोई भी ऐसा टूल यूज नहीं करना है जो मैटल का बना हो जा स्टील का बना हो आईरेन हमें विल्कुल यूज नहीं करना है तो आप देख सकते हैं कि बैटरी के दो टर्मिनल हैं और यह terminal कभी भी short circle नहीं होने चाहिए नहीं तो battery में blast हो सकता है अब आप देख सकते हैं जह सवी cell में level indicator दिख रहा है जो red दिख रहा है अगर वो उपर है green के पास है तो वो battery में पानी उस cell में पानी full है अगर वो red के पास नीचे red line के पास है तो उसमें पानी कम है आप देख सकते हो कि इसमें भी पानी कम है इस वाइल cell में भी और इस वाइल cell में भी पानी कम है अभी हम battery का पानी बरेंगे यह battery का पानी हर दुकान में मिल जाता है और इसकी कीमत 30 रुपे प्रतिव 5 लिटर होती है तो आप दुकान से यह पानी ले सकते हैं इस बैटरी में पानी बरने के लिए हमें एक कंटेनर चाहिए जो कंटेनर प्लास्टिक का होना चाहिए जिससे हम बैटरी के सेल में पानी डाल सके हमें एक बात का दियां रखना है कि हमें कोई भी स्टील का कंटेनर इस्तमाल नहीं करना है बैटरी में पानी डालने के लिए पहले आप बड़े कंटेनर से सोटे कंटेनर में पानी डालने और वो दोनों कंटेनर प्लास्टिक के होने चाहिए अब मैंने इस प्लास्टिक के कंटेनर में पानी बर लिया है उस बड़े बाले कंटेनर से अभी मैं इस नमबर वन बैटरी के इस कैप को खोलूँगा जिस कैप में फ्लोट इंडिकेटर भी लगा हुआ है तो आप इसे हाद से खोल सकते हैं आप देख सकते हैं इसके नीचे एक फ्लोट लगा हुआ है जो पानी से उपर नीचे जाता है अगर इस सेल में ज़्यादा पानी देगा तो जो उपर जाएगा और अगर कम पानी देगा तो नीचे जाएगा अभी हम एक फनल से इसमें पानी डालते हैं हमें इस बात का देहां रखना है कि पानी पहले हम कम डालेंगे so that जादा पानी ना डाल दे थोड़ा पानी डालने के बाद हम उस float indicator cap को दोबारा लगाके fully tight करेंगे और देखेंगे कि अभी पानी का लेवल कितना आया है तो आप देख रहे हैं कि अभी भी इसमें पानी का लेवल थोड़ा कम है तो हमें इसे फिर से खोल के हम इसमें फिर से पानी डालेंगे फिर से funnel से हम इसमें पानी डाल सकते हैं और उसके बाद इस कैप को हम बंद कर सकते हैं अभी आप देख सकते हैं कि इसका लेवल इंडिकेटर जो रेड पोर्चन है वो पूरा रेड ग्रीन लाइन तक पहुंच गया इसका मतलब इसमें पानी पूरा हो गया अभी हम लास्ट वाले इस वाले सेल में पानी कम है इसमें पानी बरेंगे तो जहे हम पहले वाला परसीजर इसमें रिपीट करेंगे थोड़ा पानी डालेंगे और टेक करेंगे उस फ्लोट इंडिकेटर से कितना पानी इस सेल में गया है तो अभी आप देख सकते हो कि इसका जो लेवल है वो green लेवल तका आ गया तो अब हम इसमें वस इतना ही पानी डालेंगे अभी हम second last जो है, cell है, उसमें पानी कम दिख रहा है अभी हम उसमें पानी डालेंगे इस वाले को इस वाले सेल को हाथ से खोलके इसका फ्लोट बार निकालके अब हम इस वाले सेल में फनल के साथ पानी बरेंगे ध्यान रहे ये पानी जो हम बर रहे हैं जき डिस्टिल वार्ट और ये कुई नल का पानी नहीं है जब कोई टैंकि का पानी नहीं है ये डिस्टिल वार्ट रहे है जो आपको एक शौप में नहर्मली मिल जाएगा और इसका जो रेट रहता है वो 30 से 35 रुपे प्रती 5 लिटर का रहता है तो आप दुकान से इसे ख्रीच सकते हैं बरने के बाद हम इसे अच्छी तरह से हाथ से टाइट कर देंगे अभी आप देख सकते हो कि हर एक सेल में पानी तकरीवन रेड लाइन से उपर है और ग्रीन लाइन के आसपास है तो आप देख सकते हो अभी हमारी बैटरी में फुल पानी बर गया है आपको एक बार देयान रखना है अपने हाथों को रवर्ड गलफ डाल लेने का क्योंकि मेरे पास रवर्ड गलफ नहीं तो इसलिए मैंने नहीं डाले होप आपको जे वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको जे वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल सस्क्राइब